देश में सबसे अधिक सोयाबीन का उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है। सोयाबीन के भाव को लेकर खासकर मध्य प्रदेश के किसानों को सरकार से अपेक्षा है कि भाव छह हजार रुपये प्रति क्विंटल होना चाहिए। सोयाबीन के भाव छह हजार रुपये प्रति क्विंटल किए जाने को लेकर किसानों ने सोयाबीन की कटाई के पहले तीव्र आंदोलन किया था, जिसके परिणाम स्वरूप सरकार सोयाबीन की न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदी करने के लिए राजी हो। प्रदेश में न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीदी शुरू हो चुकी है, लेकिन किसान भाव बढ़ने की आशा लेकर अभी सोयाबीन नहीं निकाल रहे हैं। मानसून सीजन के दौरान अंतिम समय में बारिश होने के कारण सोयाबीन की फसल कटाई में व्यवधान हुआ, जिसके चलते सोयाबीन का सीजन लेट शुरू हो। इसी बीच दीपावली के त्योहार के चलते लंबे समय तक कृषि उपज मंडियां बंद रहे। अब कृषि उपज मंडियों में कामकाज शुरू हो चुका है। उज्जैन, इंदौर, रतलाम, देवास, शाजापुर, मंदसौर, नीमच आदि प्रमुख मंडियों में सोयाबीन के मुहूर्त के सौदे हो चुके हैं। कृषि उपज मंडी उज्जैन में सात हजार चार सौ ग्यारह रुपये प्रति क्विंटल मुहूर्त के सौदे हो। व्यापारी दीपावली के बाद सोयाबीन की आवक बढ़ने का अंदेशा लगा रहे थे, किंतु अभी तक आवक नहीं बढ़ पाई है। इतना ही नहीं, न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सोयाबीन उपार्जन केंद्रों पर भी किसान सोयाबीन लेकर नहीं पहुंच रहे हैं। किसानों का कहना है कि सोयाबीन के भाव बढ़ने की संभावना है, इसलिए सोयाबीन के भाव बढ़ने पर ही बेचेंगे। सोयाबीन के भाव की भाव बढ़ने की संभावना को देखते हुए सोयाबीन का स्टॉक करने वाले व्यापारी सोयाबीन को ऊंचे भाव पर खरीद कर डंप कर रहे हैं। देखा जाए तो व्यापार में उधार का चलन वर्षों पहले खूब था, लेकिन अब इस प्रकार का कार्य पच्चीस प्रतिशत होने से अधिकांश धन सोयाबीन खरीद कर रख लेते हैं। इनका मानना है कि भले ही लाभ नहीं मिले, लेकिन ब्याज तो निकल ही जाएगा। इस बार स्टॉक की खरीदी बाहर के लोग भी कर रहे हैं। सोयाबीन प्लांट की कमीशन पर खरीदी भी मंडियों में जमकर हो रही है। इधर प्लांट के व्यापार में खरीदी ऑफर पचास रुपये की तेजी देखने को मिल रही है। नीमच लाइन के चार हजार आठ सौ रुपये, इंदौर लाइन के चार हजार सात सौ के रहे। इस साल सोयाबीन के भाव की तेजी को लेकर खूब खींचतान चल रही है, जबकि व्यापारिक सौदे इस साल सामान्य भाव के होने की चर्चा अधिक है। किसानों की सोयाबीन के भाव छह हजार रुपये क्विंटल की चाहत है। कृषि व्यापार में इस समय सोयाबीन के आगामी भाव को लेकर अलग अलग सिंडिकेट आकलन कर तेजी वाले भाव के लिए तैयार हो रही है। सरकारी समर्थन भाव चार हजार आठ सौ बानवे रुपये का। सोयाबीन का कारोबार करने वाले व्यापारियों के अनुसार सोयाबीन के भाव में नवंबर के अंतिम सप्ताह तक बड़ा उलटफेर देखने को मिलेगा, क्योंकि सोयाबीन की समर्थन मूल्य पर खरीदी बढ़ाने एवं प्लांट संचालक की खरीदी के साथ साथ स्टॉक वालों की खरीदी होगी तो सोयाबीन के भाव में बढ़त देखने को मिल सकती है। हालांकि विशेषज्ञ यह भी बताते हैं कि सोयाबीन के भाव का छह हजार रुपये प्रति क्विंटल का सफर आसान नहीं है। सरकार द्वारा सोयाबीन की खरीदी बड़े पैमाने पर शुरू करने के पहले ही सोयाबीन के भाव में तेजी आना शुरू हो गई थी।
दीपावली के पहले भी सोयाबीन के भाव में तेजी देखने को मिल। हालांकि यह तेजी दीपावली के पश्चात बरकरार नहीं रही। मुहूर्त के सौदों के पश्चात सोयाबीन के पुराने भाव चार हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल औसत के रह गए। कृषि मंत्री उपज मंडियों में अब कम नमी वाला चौदह से पंद्रह परसेंट की नमी युक्त सोयाबीन बिक्री के लिए पहुंच रहा है। नमी चौदह से पंद्रह प्रतिशत सोयाबीन आने से कारोबारी भाव बढ़ाकर मंडी में नीलाम बोली बढ़ाकर लगा रहे हैं। सोयाबीन कारोबारियों ने बताया अगले सप्ताह से सोयाबीन के भाव में तेजी देखने को मिलेगी। इधर किसानों ने सोयाबीन होल्ड कर बाजार में भाव बढ़ने में मदद कर दी है। मंडी नीलामी में हल्का मिट्टी वाला सोयाबीन तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल महंगा होकर बिक रहा है। सोयाबीन जानकारों का कहना है कि भाव छह हजार रुपये पार होंगे, लेकिन इंतजार करना होगा। इसका प्रमुख कारण बताते हुए कहा कि इस वर्ष उपज तीस से चालीस प्रतिशत खराब हो चुकी है। Bureau report, Market Times T V.